तेलंगाना के नालगोंडा में 23 वर्षीय शख्स की उसकी गर्भवती पत्नी के सामने बेरहमी से हत्या के मामले में चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। पुलिस ने इस मामले में बिहार से सात लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें हत्या करने वाला भी शामिल है। पुलिस सूत्रों ने संवाददाताओं को बताया कि एक करोड़ रुपए में सुपारी दी गई थी, जिसमें से 18 लाख रुपए दिए जा चुके थे। दूसरी तरफ इस गैंग के पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई से लिंक की बात भी सामने आ रही है। कहा जा रहा है कि हत्या करने वाला शख्स गुजरात के पूर्व मंत्री हरेन पांड्या की हत्या में भी शामिल रहा है और उस मामले में दोषी भी ठहराया गया था और साल 2003 में रिहा हो गया था। आपको बता दें कि तेलंगाना में 23 वर्षीय प्रणय कुमार की उनकी पत्नी के सामने ही हत्या कर दी गई थी। सीसीटीवी फुटेज में साफ दिख रहा है कि प्रणय 21 वर्षीय पत्नी अमृता वार्षिनी के साथ एक अस्पताल से बाहर निकल रहे हैं। इसी दौरान एक व्यक्ति पीछे से प्रणय पर कुल्हाड़ी से हमला कर देता है। वह ताबड़तोड़ वार करता है और प्रणय की मौत हो जाती है। इस घटना के बाद प्रणय की पत्नी अमृता सदमे से गिर गई और उन्हें अस्पताल ले जाया गया। बाद में उन्होंने पुलिस को बताया कि उन्हें शक है कि उनके पिता और चाचा ने ही यह हत्या करवाई है, क्योंकि प्रणय दूसरी जाति से थे और वो लोग शुरू से ही उसकी शादी का विरोध कर रहे थे। साथ ही एबॉर्शन के लिए भी दबाव बना रहे थे, लेकिन वो ऐसा नहीं करना चाह रही थी।